नमस्कार दोस्तों, मैं कर्नल अजय, CEO Ajayastromoneyguru dot com एवं first global astro finance digital channel Ajay astro money Guru से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 4 जनवरी सन 2021। दोस्तों, अंक 4 का प्रतिनिधित्व करता है राहु और जनवरी माह कैलेंडर ईयर का पहला मंथ यानी पहला माह अंक 1 यानी सूर्य और सन 2021 का कारक अंक है बुध। तो आज बुध, सूर्य और बुध सहयोग बाजारों में देखने को मिल सकता है, जो कि सकारात्मक रूप। दोस्तों, आपको याद होगा हमारे पिछले कुछ एपिसोड्स में हमने सोयाबीन, Mustard, हल्दी, कोरिएंडर यानी धनिया, इसके ऊपर आपसे चर्चा की थी। अरंडी यानी कैस, कैस, कैसरोल पर भी आपके पर चर्चा की थी, जो कि अक्षत सत्य साबित हुई। आज क्या संभावनाएं बनेगी इसके ऊपर विशेष हम ध्यान देंगे। इससे पहले हम आगे चले, हम आपको एक सूचना भी देना चाहते हैं। आप इस चैनल को ज्वाइन हैं, चैनल के ऊपर ब्लू यानी रंग से एक ज्वाइन लिखा हुआ आ रहा है, उसको आप दबाकर आप प्रेस कर हमारी विशेष रिकमेंडेशंस आप प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज इससे पहले हम आगे चलें, आज हम बाजारों के अंदर क्या स्थिति रहेगी, क्या प्लेनेटिकल कंडीशन है, उस पर चर्चा कर रहे हैं। दोस्तों, चंद्रमा आज लियो में है यानी सिंह राशि में है। सूर्य, बुध और शुक्र धनु राशि में है। शुक्र ने राशि परिवर्तन कर लिया है और वो सूर्य और बुध के साथ सहयोग कर रहा है। केतु वृश्चिक राशि में है। अब, अब से पहले शुक्र और केतु का कॉम्बिनेशन था, लेकिन शुक्र ने केतु का साथ छोड़ सूर्य और बुध का साथ पकड़ लिया है। गुरु और शनि जुपिटर एंड सैटर्न कैप्रिकॉन के अंदर हैं। मंगल अपनी स्वयं की राशि मेष राशि में है और राहु वृषभ राशि के अंदर है। यह सब ग्रह संयोग बाजारों के अंदर ऐतिहासिक ऊंचाइयों को छूने का इशारा कर रहा है निफ्टी के लिए। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण सूचना यह भी है कि चना के अंदर इस बार लगभग 5 से 6% की अधिक बुआई हुई ही है और मौसम भी उसके लिए अनुकूल हो रहा है। तो चने के अंदर उत्पादन बढ़ने की संभावना बन रही है और इसका असर आने वाले समय के अंदर चने के फसल के ऊपर विशेष पड़ेगा, इसको आप ध्यान रखिए। इसके अतिरिक्त चना के अंदर शॉर्ट सेलिंग के अंदर एनसीडीएक्स ने कुछ मार्जिन भी बढ़ाया है ताकि शॉर्ट सेलिंग के ऊपर कुछ काबू रहे। तो इसका भी आप एक विशेष ख्याल रखिएगा कि जो भी एनसीडीएक्स के अंदर चना के अंदर शॉर्ट्स कर रहे हैं उनको ऊपर विशेष ध्यान रखने वाली बात है। और आज क्या संभावनाएं बनेगी? आज सोयाबीन के अंदर मजबूती की संभावनाएं बन रही है सोयाबीन और सोया oil में। इसके अतिरिक्त चना के अंदर कुछ मामू, मामूली बढ़त की संभावना भी बन सकती है ग्राम के अंदर, चना ग्राम में। जीरा, पिछले कुछ समय से जीरा परेशान हो रहा था, कुछ डाउनवर्ड चल रहा था, लेकिन आज जीरे के अंदर मजबूती की संभावनाएं बन सकती हैं, विशेष ख्याल रखें। Mustard यानी सोया या, यानी सरसों के अंदर आज मजबूती की संभावनाएं दर्ज हो रही हैं। दोस्तों याद रखना, कोई भी तेजी या मंदी की बड़ी लाइन एकदम से नहीं बनती है। यदि कोई बड़ी मंदी आने वाली होती है उससे पहले तेजी होती है, याद रखिएगा। या तेजी किसी भी कमोडिटीज में आने वाली होती है उससे पहले मंदी की लाइन चल पड़ती है, तो इसमें विशेष ख्याल रखिएगा। आज सोयाबीन, सरसों, जीरा और चने के अंदर आज मजबूती की संभावनाएं बन रही हैं, आप विशेष ख्याल रखें। हल्दी के अंदर भी मामूली बढ़त की संभावनाएं बन सकती हैं। इसके अतिरिक्त कैस्ट्रोल सीड्स, कैस्ट्रोल सीड के अंदर कमजोरी की संभावनाएं बन सकती है। अरंडी के अंदर कमजोरी की संभावनाएं बन सकती हैं। All the very best, good luck.